एलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चॉइस कीचन आज मैं बनाने जारी हो बहुत ही टेस्टी और टैंटिंग सी मिर्ची जो बनाएंगे हम दहीं के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगती है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है आप दो की जगह चार रोटी खा जाएंगे अगर यह मिर्ची आपको मिल जाए तो यह देखे कितनी बढ़िया और टैंटिंग सी लग रही है और बनाना बहुत ही आसान है और इससे आप स्टोर भी करके रख सकते हैं 15-20 दिन तक बिल्कुल भी खराब नहीं होती है तो आए बनाना स्टार्ट करते हैं इस टेस्टी औ होती है और वह घुल जाती है जब हम उसे फ्राइ करते हैं तो इस तरह की मोटी मिर्ची मार्केट में बहुत अच्छी मिल रही है तो आप यह ले सकते हैं और इसको मैंने अच्छे से दो के साफ कर लिया था और यहां पर इस तरीके से इसकी स्टिक तोड़के और मैंने बी मैं चीड़र डालते हुए और 4 पीसिस करते वे उसको कट कर लिया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ तो यहां पर मैने कड़ाई चड़ा दी और इसके अंदर डाल दिया है कुछ खड़ी मसाले तो इसके अंदर डाल देंगे हुम जीरा थोड़ी सी डाल देंगे सौ और थोड़े से डाल देंगे मस्तर सी या जो नाहिए होती है वह और बस इसको burgun देए के देंगे और जैसे की हमारे मसाले जो है छटक जाएंगे तो इसके अंदर हम जो हमने मिर्ची कट करके डाली थी वो डाल देंगे तो यहां पर देखें अच्छे से मैंने मसालो को भून लिया है और इसके अंदर ही हम थोड़े से स्पाइसीज डाल देंगे अभी तो यहां पर सबसे पहले जाएगा salt to taste और इसके साथ मैं इसके अंदर एड करूंगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर जस्पोर कलर के लिए डालेंगे बाकी मिर्ची तो तीकी होती है तो ज़्यादर डालने के जुरत नहीं है और एक सी डेट चमच हम इसके अंदर डाल देंगे तो बस सारी मसालों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहां पर देखे सारी मसाले मैंने मिक्स कर लिए है और अब जो हमने मिर्ची कट करके रखी थी वह इसके अंदर हम एड कर देंगे तो यहां पर देखे मिर्ची एड कर दी है और मिर्ची एड करने के जादा नहीं करना है क्योंकि जब इसके अंदर दही डालें तो भी यह उख होगी तो इसलिए बस एक से दो मिनट के लिए हम इसे मसालों के साथ अच्छे से बूहने गे और दो मिनट के बाद इसके अंदर हम एड करेंगे अपना दही तो मैं आपको दिखाऊंगी कि इस तरी और अब इसके अंदर हम एड कर देंगे तीन से चार बड़े चमच दही का या फिर ऐसे मानके चलिए कि आदा कटोरी दही तो घर का फ्रेश दही लेंगे अगर आप खटा दही हो तो भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हलके सी खटा सी आईगी और कुछ नहीं होगा तो दही पानी डालने के बाद हमारी मिर्ची के अंदर थोड़ा सा पानी आ जाएगा तो घबरानी की कोई ज़रूत नहीं है जैसे जैसे हम इसे कुक करेंगे पानी बिल्कुल हमारा गायब हो जाएगा और मिर्ची एब्जॉर्ब कर लेगी इसको तो बच इसे कंटेनियू जलाना ह जब तक कि जो हमारा दही है ड्राइ ना हो जाए तो अभी देखिए आपको यह पानी पानी लग रहा होगा और जैसे-जैसे हम इसे कुक करेंगे मुश्किल से मुश्किल पांच मिनित का समय लगेगा इस रेसिपी को बनाने में यह देखिए जैसे-जैसे हम इसको कुक करे दही हमारा गाड़ा होता जा रहा है और मिर्ची जो है हमारी यह सौफ्ट हो गई है और देखे पूरा एब्सॉर्ब कर लिया है तो बस रेडी हो गई है वहारी बहुती तेस्टी और टैम्टिंग सी दही वाली मिर्ची अब इसको हम सर्व करके दिखाते हैं इसको आप पूर बाइ बाइ घर पे रहिए सुष्ट रहिए अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियो को इंजॉई करते रहिए थैंक यू थैंक्स वर वाचिंग